Hello my dear students, welcome to my channel alpha knowledge box. इस वीडियो में आज हम कक्षा 7 NCERT Hindi के पाठ 4 मिठाई वाले के प्रश्न उत्तर को करने वाले हैं। अगर अभी तक आपने पाठ 1, पाठ 2 और पाठ 3 के prashn abhyas वीडियो को नहीं देखा है तो उसकी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर चैनल के प्लेलिस्ट Class 7 Hindi से आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। prashn abhyas को शुरू करने से पहले चलिए इस पाठ के थोड़े से सारांश को जान लेते हैं। लेखक ने यहाँ पर एक ऐसे व्यक्ति के बारे में वर्णन किया है जो पूरी तरह से संपन्न है, उसे किसी चीज़ की कमी नहीं है, लेकिन असमय उसकी पत्नी और बेटों की मृत्यु हो जाती है, जिसके कारण वो कभी मिठाई वाले बनता है, कभी बांसुरी वाला बनता है, तो कभी खिलौने वाला बनता है और बहुत कम पैसे में बच्चों को ये चीज़ें वो बेचता है और अपनी मन की संतुष्टि के लिए उन बच्चों में अपने बच्चों को तलाश करता है। पाठ का पहला प्रश्न है, मिठाई वाला अलग-अलग चीज़ें क्यों बेचता था और वह महीनों बाद क्यों आता था? जब हम कोई एक जैसी चीज़ खाते हैं तो उसको खाते खाते ऊब जाते हैं। इसी तरह से मिठाई वाला भी चाहता था कि बच्चे एक तरह की चीज़ें खा करके ऊब ना जाएं, इसलिए वो बदल बदल की चीज़ें लाता था और महीनों बाद इसलिए आता था कि जब हम किसी से कई महीनों बाद या देर से मिलते हैं तो उससे मिलने की उत्सुकता बनी रहती है। ठीक इसी तरह से मिठाई वाला भी चाहता था कि बच्चे उससे मिलने के लिए उत्सुक रहें, क्योंकि उसे पैसे का कोई भी लालच नहीं था। इसका उत्तर होगा, बच्चे एक ही चीज़ से उकता ना जाएं, इसलिए वह बच्चों की पसंद आने वाली अलग-अलग चीज़ें बदल बदल कर बेचता था। दूसरा, वह महीनों बाद इसलिए आता था ताकि उसकी चीज़ों से बच्चों की उत्सुकता बनी रहे और उसे पैसों का कोई लालच भी न था, क्योंकि वह तो केवल अपने मन की संतुष्टि के लिए बच्चों की मनपसंद चीज़ें बेचा करता था। दूसरा प्रश्न है, मिठाई वाले में वे कौन से गुण थे जिसकी वजह से बच्चे तो बच्चे बड़े भी उसकी ओर खींचे चले आते थे? मिठाई वाले में कई ऐसे गुण थे जिसके कारण बच्चे तो बच्चे बड़े भी उसकी ओर खींचे चले आते थे। पहला गुण ये था कि वो बहुत मीठा गाता था, जिसके कारण बड़े बूढ़े सभी उसकी ओर आकर्षित होते थे। दूसरा गुण ये था, बिना लालच के कम पैसे में खिलौने बेचता था और बच्चों से अपनापन चाहता था, बच्चों से वो बहुत प्यार से बातें करता था। इसका उत्तर हो जाएगा, मिठाई वाले की मधुर आवाज़ में गा गा कर अपनी चीज़ों की विशेषताएं बताना, बच्चों की मनपसंद चीज़ें लाना, लाभ कमाने के चक्कर में ना रहना, बच्चों से अपनत्व, कोमल और प्रेमपूर्ण व्यवहार दर्शाना आदि ऐसी विशेषताएं थीं कि बच्चे तो बच्चे बड़े भी उसकी ओर खींचे चले आते थे। तीसरा प्रश्न है, विजय बाबू एक ग्राहक थे और मुरली वाला एक विक्रेता, दोनों अपने अपने पक्ष के समर्थन में क्या तर्क पेश करते हैं?
विजय बाबू एक ग्राहक थे। उन्होंने तर्क दिया कि दुकानदार झूठ बोलते हैं, वो सभी को एक ही दाम में सामान बेचते हैं, लेकिन पहले अधिक बताकर बाद में उसका दाम कम करके ग्राहक पर एहसान जमाते हैं। मुरली वाला एक विक्रेता था। उसका तर्क ये था कि अगर दुकानदार अपना सामान कम कीमत में भी बेचे तो ग्राहक को ये पता नहीं होता कि उस सामान की कीमत क्या है। वो यही समझता है कि दुकानदार उसे लूट रहा है। इस प्रश्न का उत्तर है, एक ग्राहक के तौर पर विजय बाबू तर्क देते हैं कि दुकानदार को झूठ बोलने की आदत होती है, सामान सबको एक ही भाव में देते हो, पहले अधिक और फिर कम बताकर ग्राहक पर एहसान का बोझ डाल देते हो। एक विक्रेता के तौर पर मुरली वाला तर्क देता है कि ग्राहक को सामान की असली लागत का पता नहीं होता और दुकानदार हानि उठाकर सामान क्यों न बेचे, पर ग्राहक को लगता है कि दुकानदार उसे लूट ही रहा है। प्रश्न चार, खिलौने वाले के आने पर बच्चों की क्या प्रतिक्रिया होती थी? खिलौने वाला बहुत ही प्यार से मधुर आवाज़ में गा गा कर अपने खिलौने बेचता था, इसलिए उसकी आवाज़ सुनते ही आसपास के मकानों में हलचल मच जाती थी। बगीचों में जो बच्चे खेलते थे वो अपना सामान छोड़कर अपने घरों से दौड़ करके पैसे लाते थे और उससे मोल भाव करने लगते थे और खिलौने खरीदते थे। इसका उत्तर है, खिलौने वाले की मादक मधुर आवाज़ सुनकर बच्चे चंचल हो उठते। उसके स्नेहपूर्ण कंठ से फूटती हुई आवाज़ सुनकर निकट के मकानों में हलचल मच जाती। गलियों तथा उसके भीतर स्थित छोटे-छोटे उद्यानों में खेलते और इठलाते हुए बच्चों का समूह अपनी जूते टोपी को उद्यान में ही भूलकर उसे घेर लेते और वे अपने अपने घरों से पैसे लाकर खिलौने का मोल भाव करने लगते। प्रश्न पाँच, रोहिणी को मुरली वाले के स्वर से खिलौने वाले का स्मरण क्यों हो गया? इसका उत्तर है, रोहिणी को मुरली वाले के स्वर में खिलौने वाले का स्मरण हो आया क्योंकि उसे वह आवाज़ जानी पहचानी सी लगी। उसे स्मरण हो आया कि खिलौने वाला भी इसी प्रकार मधुर कंठ से गाकर खिलौने बेचा करता था और इस मुरली वाले का स्वर भी उसी तरह का था। ये भी ठीक वैसे ही मधुर आवाज़ में गा गाकर मुरलियाँ बेच रहा था। प्रश्न छः, किसकी बात सुनकर मिठाई वाला भावुक हो गया था? उसने इस व्यवसाय को अपनाने का क्या कारण बताया? मिठाई वाला रोहिणी की बात सुनकर भावुक हो गया था और उसने इस व्यवसाय को अपनाने का कारण ये बताया कि दूसरे के बच्चों में उसे अपने बच्चों की झलक मिलती है और उनसे बातें करके उसे धैर्य और संतोष का अनुभव होता है। इसका उत्तर है, मिठाई वाला रोहिणी की बात सुनकर भावुक हो गया था। उसने इस व्यवसाय को अपनाने का कारण ये बताया कि इससे उसे अपने मृत बच्चों की झलक दूसरे के बच्चों में मिल जाती है। बच्चों के साथ रहकर उसे संतोष, धैर्य व असीम सुख की प्राप्ति होती है।
प्रश्न सात, अब इस बार ये पैसे न लूँगा, कहानी के अंत में मिठाई वाले ने ऐसा क्यों कहा? उसने ये इसलिए कहा था क्योंकि पहली बार किसी ने अपनापन दिखाया था, उसके दुख को समझने की कोशिश की थी और रोहिणी के दोनों बच्चों में उसे अपने बच्चे का अक्स मिलता था। उत्तर है, अब इस बार ये पैसे ना लूँगा, कहानी के अंत में मिठाई वाले ने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि एक तो पहली बार किसी ने उसके प्रति इतनी आत्मीयता दिखाई और उसके दुख को समझने का प्रयास किया, दूसरा उसे रोहिणी के बच्चे चुन्नू मुन्नू में अपने ही बच्चे नज़र आए। प्रश्न आठ, इस कहानी में रोहिणी चिक के पीछे से बात करती है। क्या आज भी औरतें चिक के पीछे से बात करती हैं? यदि करती हैं तो क्यों? आपकी राय में क्या यह सही है? चिक एक तरह का चटाई जैसा पर्दा होता है। इसके उत्तर में आप लिख सकते हैं, हाँ, आज भी कुछ पिछड़े ग्रामीण, रूढ़िवादी और कुछ जाति विशेष परिवारों में पर्दा प्रथा का चलन है। मेरी राय में ये बिल्कुल भी उचित नहीं है। ये प्रथा न केवल स्त्रियों की स्वतंत्रता का हनन करती है बल्कि उसकी प्रगति में भी रुकावट उत्पन्न करती है। साथ ही इस प्रकार की प्रथाएं हमारे देश की छवि को भी विश्व पटल पर धूमिल करती हैं। प्रश्न नौ, हाट, मेले, शादी आदि आयोजनों में कौन-कौन सी चीज़ें आपको सबसे ज़्यादा आकर्षित करती हैं? उनको सजाने बनाने में किसका हाथ होगा? उन चेहरों के बारे में लिखिए। जब आप बाज़ार, मेले या किसी की शादी में जाते हैं तो वहाँ पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो आपको अपनी ओर आकर्षित करती हैं। यहाँ पर आपको ये बताना है कि उन चीज़ों को सजाने बनाने में किन लोगों का हाथ है। इसका उत्तर है, हाट मेले की सभी चीज़ें मन को आकर्षित करती हैं, जैसे खाने पीने की चटपटी चीज़ें, चाट पकौड़ी, दही भल्ला, गोलगप्पे, नमकीन में सेव, पापड़ी, नमक पारे और मिठाइयाँ जैसे जलेबी, मालपुए, आइसक्रीम, बर्फ़ के गोले, खिलौने, रंग बिरंगे गुब्बारे, झूले और जादुई तमाशे आदि। इन हाट मेले को सजाने में कारीगरों, मजदूरों और उनके घर की महिलाओं और बच्चों का भी समान रूप से हाथ होता है। इन सभी चेहरों के पीछे उनकी मेहनत, थकान, कार्यकुशलता, कारीगरी, व्यस्तता और कुछ आर्थिक लाभ पाने की छिपी हुई इच्छा रहती है। प्रश्न दस, मिठाई वाला, बोलने वाली गुड़िया, ऊपर यानी इन शब्दों में वाला का प्रयोग है। अब बताइए कि का वाला से पहले आने वाला शब्द संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि में से क्या है? का का उत्तर है, मिठाई वाला में वाला से पहले आने वाला शब्द संज्ञा है यानी मिठाई संज्ञा है और बोलने वाली गुड़िया में बोलने वाली विशेषण है और गुड़िया संज्ञा है। प्रश्न दस का खा प्रश्न है, ऊपर लिखे वाक्यांशों में उनका क्या प्रयोग है? इसका उत्तर है, ऊपर वाले वाक्यांश में उनका प्रयोग किसी व्यक्ति और वस्तु के लिए हुआ है। मिठाई वाला व्यक्ति है जबकि बोलने वाली गुड़िया वस्तु है। This is the end of video. Thanks for watching. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।